Friends, welcome to my channel kitchen and decor. अगर आज भी आप अपने पुराने नॉन स्टिक पैन और काले हो चुके एल्यूमिनियम पैन में कुकिंग कर रहे हैं और चाहते हैं कि उनको डिस्कार्ड करके एक अच्छा सा स्टेनलेस स्टील का fry pan लिया जाए, क्योंकि आजकल ये बात जग जाहिर हो चुकी है कि अगर आप हेल्दी कुकिंग करना चाहते हैं तो कुकिंग स्टील के वेसल्स में ही करने चाहिए। उसी के तहत उसी के तहत आज हम आपके लेकर आए हैं इंडिया के मोस्ट ट्रस्टेड ब्रांड विनोद का स्टेनलेस स्टील का हैवी बेस और इंडक्शन फ्रेंडली fry pan. जी हाँ, फटाफट इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, इसके बारे में आपको और बताते हैं। चलिए इसको खोलते हैं और दिखाते हैं इसमें से क्या क्या निकलता है, ताकि आपको पैन का आइडिया हो सके, पैन का साइज़ क्या है, पैन की लुक कैसी है। इसकी स्पेसिफिकेशन हम आपको हम बताएंगे भी और दिखाएंगे भी। लीजिए, पैन आपके सामने है जी, ये स्टेनलेस स्टील का पैन है। सबसे पहले देखते हैं इसमें, इसको पहले समेट लेते हैं। इसको हमने साइड में कर दिया। इसमें से निकलता है जी पेपर वर्क, जिसमें पेपर वर्क में आपको मिलती है 24 महीने की वारंटी, 2 साल की वारंटी दे रहा है कंपनी आपको इसमें। जैसे विनोद का ब्रांड है, इतने कोई खास जरूरत पड़ती नहीं है, पर कंपनी का तो सिनारियो है कि उन्होंने आपको वारंटी देनी ही देनी है। विनोद के वेसल्स में बहुत कम कंप्लेंट आती है। चलिए वेसल की बात करते हैं, fry pan की बात करते हैं। fry pan आपके सामने है, अब आप इसमें देख सकते हैं इसका जो साइज हम जब रिव्यू कर रहे हैं वो 22 सेंटीमीटर्स का साइज है। 22 सेंटीमीटर्स के अलावा इसमें और भी साइजेस आते हैं। ये जो साइज़ है ये 4 से 6 लोगों की फैमिली के लिए बिल्कुल परफेक्ट रहता है। अगर आपकी फैमिली छोटी है तो इसमें 18 सेंटीमीटर्स का साइज़ भी आता है, 20 सेंटीमीटर्स का साइज़ भी आता है, और अगर आपकी फैमिली बड़ी है तो इसमें 24 सेंटीमीटर्स का साइज़ भी आता है, 26 सेंटीमीटर्स का साइज़ भी आता है। चलिए साइज़ हो गया, अब बात करते हैं इसके वेट की। ये एक अच्छे खासे वेट का पैन होता है जिसमें आपका खाना जलता नहीं है, चिपकता नहीं है। वेसल का जितने भी कुकिंग वेसल होते हैं, चाहे कढ़ाई हो, चाहे कुकर हो, चाहे fry pan हो, उनका हैवी वेट होना जरूरी है ताकि खाना उसमें जले ना। और अब इसके बात करते हैं लुक्स की। लुक्स आप देख सकते हैं कि पूरा का पूरा पैन आपको मिलता है ग्लॉसी फिनिश में, अंदर से भी ग्लॉसी फिनिश है और बाहर से भी ग्लॉसी फिनिश है। और अब हम आते हैं इसकी सबसे बड़ी विशेषता, इसका बेस। हम आपको इसका बेस दिखाते हैं। इसके बेस पे आप देख सकते हैं इसमें लिखा हुआ विनोद का इनिशियल है, इंडक्शन बॉटम है, और ये पैन डिश वॉशर सेफ भी है, मतलब आप इसको डिश वॉशर में रख के क्लीन कर सकते हैं। और इसकी सबसे बड़ी विशेषता जैसे मैंने आपको बताई कि वो होता है इसका बेस। इसका बेस होता है जिसको हम ट्राइप्लाई बेस भी कहते हैं, इसको हम सैंडविच बॉटम बेस भी कहते हैं। और इसके अंदर खूबी ये रहती है, इसका बेस ट्राइप्लाई क्यों होता है, स्टील स्टील और इसके बीच में भरा होता है एल्यूमिनियम, एनकैप्सूल्ड एल्यूमिनियम कहते हैं इसको। एनकैप्सूल्ड एल्यूमिनियम का फायदा ये रहता है, पहली चीज आपको क्लियर कर दूं कि आपका जो एल्यूमिनियम है वो आपके खाने को नहीं लगता, वो इन दोनों के बीच में एल्यूमिनियम भरा जाता है। इससे ये सब तरह के कुकटॉप पर कंपैटिबल हो जाता है। सब तरह के कुकटॉप यानी कि गैस, इंडक्शन, सेरेमिक, हेलोजन, सब तरह के कुकटॉप पे इसको आप यूज कर सकते हैं, सब पे चलेगा। इसलिए इसको आप इंडिया के बाहर भी कैरी कर सकते हैं, क्योंकि बाहर ज़्यादातर मल्टी तरह के कुकटॉप का चलन होता है, जिसको वहां भी आप बिल्कुल लेके जा सकते हैं और यूज कर सकते हैं। और सबसे बड़ी बात, सैंडविच बॉटम या एनकैप्सूल्ड बॉटम या फिर ट्राईप्लाई बॉटम बेस का फायदा ये रहता है एक ये आपके कुकटॉप पे चलते हैं सब तरह के। दूसरा, इसमें आपका खाना जलता नहीं है, चिपकता नहीं है और खाने का टेस्ट भी चेंज नहीं होता। इसमें आपका खाना इवनली कुक होता है। जो इसका बेस होता है, जब आप इसमें गैस लगाते हैं नीचे तो एल्यूमिनियम अंदर में होने की वजह से सारा का सारा जो आपकी हीट होती है वो इवनली डिस्ट्रीब्यूट होती है। आपका पूरा का पूरा वेसल एक साथ गर्म होता है। बाकी जो हमारे पुराने एल्यूमिनियम के वेसल होते हैं, उसमें यहाँ से कहीं से यहाँ से कच्चा रह गया खाना, कहीं से यहाँ से पक गया, तो उसमें ऐसी चीज़ नहीं होती। जितने भी ट्राइप्लाई वेसल्स के बेस के साथ आते हैं उसमें ये चीज़ नहीं होती। यहाँ एक डाउट मैं आपका क्लियर करना चाहूँगा, कई लोगों को लगता है ट्राईप्लाई बेस का मतलब होता है पूरा वेसल ही ट्राईप्लाई है। नहीं, ये पूरा वेसल ट्राईप्लाई नहीं होता, वो इससे अलग रेंज आती है, वो इससे एक्सपेंसिव होती है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये बजट फ्रेंडली रेंज है। बजट फ्रेंडली मतलब अगर आप स्टील के वेसल यूज़ करना चाहते हैं तो हार्डली ये पैन आपको हज़ार रुपये से नीचे नीचे मिल जाएगा। उस पर भी आपको पंद्रह से अठारह परसेंट का डिस्काउंट मिलता है, जो विनोद में ऑनलाइन चलता है। अगर आप इसका कोई भी साइज खरीदना चाहते हैं तो सबके बाय लिंक्स इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए होते हैं। जितने भी प्रोडक्ट हम आपको दिखाते हैं, जितने भी रिव्यू करते हैं, उन सब के प्रोडक्ट्स हम कोशिश करते हैं कि अपने डिस्क्रिप्शन के लिंक्स में दे दें, ताकि आप उसको घर बैठे वहां से मंगवा सके, आपको खरीदने में दिक्कत ना हो। चलिए पैन पे वापस आते हैं। इसके हैंडल की बात करें तो बिल्कुल सॉफ्ट एंड हैंडल होते हैं, बिल्कुल easy to easy to handle, बहुत आसानी से उठाया जाता है। इसमें टोस्टिंग बहुत अच्छी होती है। जब आपको टोस्ट कर दिए, मान लीजिए कोई भी चीज़ आप टोस्ट कर रहे हैं तो बहुत अच्छा टोस्ट होता है। रिप्टिंग इसकी बहुत अच्छी क्लियर दी होती है। इसमें आप देख सकते हैं अंदर की तरफ से ये स्टेनलेस स्टील के रिपट्स दिए होते हैं, जिसको क्लीनिंग में बहुत आसानी रहती है, और बाहर से ये एल्यूमिनियम के रिपट दिए होते हैं जो छोटे छोटे होते हैं, ताकि आपको क्लीनिंग में दिक्कत ना हो। चलिए इसके हैंडल की बात होगी। इसकी लुक्स आपने देख ली, साइजेस इसके हमने आपको बता ही दिए हैं कितने अलग अलग साइज के हैं। दो तीन चीज़ें मैं आपको इसके बारे में और बताना चाहूँगा कि जब भी आप सैंडविच बॉटम इस तरह के वेसल यूज़ करते हैं, इसमें आप जब फ्लेम लगाते हैं तो मीडियम फ्लेम लगाइए, ताकि वो पूरी की पूरी एक साथ आपकी उसमें इवनली डिस्ट्रीब्यूट हो जाए। हाई फ्लेम पे इसने इस पर बर्निंग इफेक्ट आ जाता है, जिससे इसका जो बेस है वो ख़राब होने के चांसेस है। जब भी इसको वॉश करें, इसको नॉर्मली सोप वाटर में ही वॉश कीजिए, इसमें कोई खाद लगाने की जरूरत नहीं है। टूल्स इसमें आप सब तरह के यूज़ कर सकते हैं, स्टील के भी यूज़ होते हैं, सिलिकॉन भी यूज़ कर सकते हैं, वुडन भी यूज़ कर सकते हैं। टूल के लिए कुछ खास इसमें इंस्ट्रक्शन नहीं आती, सब तरह के जग जैसे आप रेगुलरली यूज़ करते हैं सब तरह के यूज़ कर सकते हैं। सिर्फ इसमें यह ध्यान होता है कि इसको हाई फ्लेम पे नहीं बनाना होता, क्योंकि ये ऑलरेडी ही लो फ्लेम सपोर्टिव होते हैं। इसको आप आराम से यूज़ कर सकते हैं। जब आप इसे यूज़ करेंगे तो मैं आपको गारंटी देता हूँ, आपके घर में जितने भी पुराने एल्यूमिनियम के वेसल्स हैं सब आप अपने आप ही हटा देंगे। उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आई होगी और अपने kitchen में आप स्टील के वेसल्स ऐड करना शुरू करेंगे और शुरुआत इसी पैन से करेंगे। अगर आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आती है तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और इसको जब आप परचेज करते हैं हमारे से इसका जरूर शेयर कीजिए कि आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा, किस तरह के वेसल्स आपको पसंद हैं, किस तरह के वेसल्स आप और जानकारी चाहते हैं, ताकि हमें कमेंट करके बताइए, ताकि हम उसी तरह की चीज़ें आपके लाते रहें। इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहिए, हमारे हमारे साथ जुड़े रहिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और सपोर्ट कीजिए, नीचे एक बेल आइकन होता है उसको जरूर दबाइएगा ताकि इसी तरह के जब नई वीडियोस हैं आपको नोटिफिकेशन मिले और आपकी जानकारी थोड़ी थोड़ी जब हम देते हैं थोड़ी थोड़ी बढ़ती रहे। और हमें अपना एक्सपीरियंस जरूर जरूर शेयर कीजिए। Thank you so much, keep watching and supporting our channel. Thank you so much.